हेलो फ्रेंड एक बार फिर से राम राम सारानी बुड मोर्निंग कैसे हैं आप सब लोग आई होग कि आप सब लोग बहुत अच्छी होंगे तो आप लोग पर एक बार तिससे बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने युटूब चैनल पर ही व्लोग में तो आज की वीडियो में हम बात करते हैं फैमली फिटनेस की सबसे पहले में अपना नाम बता दूँ बहुत से लोग कनफीजन है जो अपर ही बोलते हैं मेरे नाम है रस्मी मलिक और मैं हूँ यूपी से ठीक हाँ वोई वाली मलिक जो अर्मान मलिक लगाता है तो मैं यूपी स तो कल अर्मान मलिक का एक इंट्रिव्य आयता कि पाकिस्तान से उसको धंकिया मिल रही है उसके और उसके परिवार को खत्रा है घर से बाहर निकलना मुस्किल हो रहा है तो मैं इस बारे में कुछ बात करना चाहती हूँ कि सबको बता है जितने लोग ये जानते हैं कि अर्म अर्मान मलिक के खिलाफ उसने बहुत सरे सबूत दिखाए है चाहे वो इसकी फैमिल से लेटेड़ हो चाहे उसकी बहुत से लेटेड़ हो चाहे उसकी सननें से लेटेड़ हो चाहे उसके बच्चों से लेटेड़ हो वाइप से लेटेड़ हो कि नैपिंग केस से हो या किन कर रहे हैं बहुत सारे कमेंट देखे होंगा हमें जब इंटर्व्यू हा था उसके नीचे बहुत सारे कमेंट है सारे कमेंट टोटली कमेंट जो है उसमें से 90% कमेंट जो है वो अर्मान मलिक के खिलाफ हैं क्यों है अर्मान मलिक के खिलाफ ऐसा किरन ने क्या किया कि अर्स सबको पता है जो कर रही है वो मतलब पैसे दे देगे खरीदरी है लोगों को उसके खिलाब बोलने के लिए तो मैं एक बात पूचाओंगे अरमान से किया अरमान सबसे पहले तुमारी बेहन तुमारी दोस्त तुमारी फैमिली मेंबर हैं जिन्होंने किरन को सब कुस बताया है क्या वो लोग किरन के हातों बिख चुकी है क्या तुमारी बेहन कि तुमारी बेहन भी किरन के हातों बिख चुकी है क्या तुमारी खिलाब बोलने के लिए जुट बोलने के लिए कि उसको पैसे दिये हैं, क्या ऐसा होता है कि तुम्हारी बेहन, तो इसका मतलब क्या, तुम्हारी फैमिली भी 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 जिप चुकी है, क्या तुम्हारी बेहन, वो तुम्हारी बिलड से रिलेटिड है, तो क्या, उन लोगों को भी किरन ने खरीद लिया है, सेकिंड बात इतनी रात को अच्छे घर की लड़किया लाइव नहीं आती हैं तो सहरों में तो देखो अच्छे घर की लड़किया हो यह बैकर घर की लड़किया हो शेरों में तो हर एतनी रेटर लाइब आता है आप भी आते हो तो क्या आप भी अच्छे कर गारफести नहीं हो मोर्निंग में 6 बजे बंदर उट जाता है आप लोग उठते हैं 10 से 11 बजे तो क्या आप लोग अच्छे नहीं है तो रात को लाइव आने से या किसी के उपर कुछ भी कहने से इससे कुछ ये सब बाते गल्थ हैं इससे अच्छा है कि आपसे बैठके बात करने जो भी कुछ आपके खिलाब बोला जा रहा है वो सब आपकी फैमली के दौरा ही बोला जा रहा है तब ही सब लोग विलीब कर रहे हैं अगर ऐसा होता कि सिर्फ किरन ही बोल भी होती तो लोग साथ दुश्वास ना करते लेकिन किरन जब विद प्रूफ दिखाती है आपकी फैमली आपकी बहन की वोईस हमने भी सुनी है बताते हुए कि कैसे आपनों को पायक से पीटा कैसे बैट से पीटा और आपने क्या-क्या किया है पायल एक बार डांसर है सब कुछ जो प्रूफ दिखाती है ना वो 100% सच लगते है जो कि अगर वो ये बात बोल भी होते है तो में माल लेती कि हाँ वो ये बात गल्द बोल दी है लेकिन हमने खुछ तुना है आपकी भेहन को रितिका को कि दन से बात करते हुए कि आपके बारे में सब्सक्राइब है highs यागी बताते हुए तो अगर आपने चाहते हैं कि यह सब कुछ festival ब één T आए तो इसके लिए आपको अपनी फैमिली को रोगना पड़ Camse लोया कि आपकी फैमिली ही कि है कि आपकी family आपके खिलाब जाएगी और जब public को आपकी followers आपके खिलाफ सबूत मिलेगा तो वह क्योँ नहीं वीडियो बनाएंगे क्योँ नहीं आपको सपोर्ट करते हैं तो उनका हक है आपसे कोशन पूछने का जो भी कुछ पूछन आ रहे हैं निकलके 11 साल की बच्ची के रेप का हो आपकी तीन साधियों का हो या फिर क्रिड नैपिंग केस का हो कुछ भी है तो वह आप से ज़रूर पूछेंगे उसको लेकर और सबसे बड़ी पार हो आपसे कुछ नहीं पूछ रही लेकिन आपसे एक कोशन में पूछता हूंगे आपसे कि आपका संदीब जांगरा है आप जानते हो आपका नाम संदीब जांगरा है तो देखो नेम चैंज हो सकता है जैसा आपका नाम संदीब है तो आप अर्मान रख सकते हो राहूल रख सकते हो कुछ भी रख सकते हो ले इसे अपने नाम के पीछे आप ज्यांग्रा से मलिक लगा सकते हो ऐसे कोई काश्ट होना चैंज कर लोगे आप या फिर हमारे देश में ऐसा कांग लाग हो गए कोई भी अपनी कुछ भी काश्ट रख सकता है इसका मतलब क्या है कि आपके जितने भी डोकुमेंट बने हो चाह आपका अधार कार्ड बना हो चाहिए आपका पैन कार्ड बना हो सब कुछ आपका फ्रोड है क्योंकि आप तो ज्ञांग्रा आप तो मलिक होई नहीं आप तो ज्यांग्रा हो अगर किसी हस्बेंड वाइफ का डिवोस हो जाता है ना तो उसके बाद भी जो बच्चे होते है ना जो फाइफ के पास ले आते हैं तो उन बच्चों के पीछ सरनेम भी ना उनके बाब करें लगता है पेसा को डिवोस वो बच्चे अपनी मा के पास रहते हो डिवोस के बाद तो आप मुझे बताओ आप सरनेम कैसे चैन्ज कर सकते हो अपना मैं आपको कुछ नहीं बुड़े बतलब कि उसकी पहचान हो वो उसका अपना सरनेम कैसे चैन्ज कर लेगा हर किसी के लिए अपनी काश्च बहुत महत्वून होती है हर किसी को अपनी काश्च अच्छी लगती है किसी कोई काश्च बूरी नहीं पिसी सब लोग ना उपर से एक ही बन के आए हैं उ आप मुझे बताओ आपने अपना सरनेम कैसे चैन्ज कर लिया जब आपकी फादर का सरनेम है वो आपके सरनेम के साथ जूरे और आपने सबका सरनेम चैन्ज कर दिया पायर मलिक, रितिका मलिक जा तक कि सपना मलिक भी तन्वी मलिक जो सपना की बेटी है तन्वी वो कैसे ल और रही बात चीज कि तेखो इसमें हिंदु-मुस्लीम वाला कोई मैटन नहीं है कोई भी तुफाल तुम्हें हिंदु-मुस्लीम वाला मैटर ना बनाऊना तो यह अच्छा है इसमें हिंदु-मुस्लीम वाला मैटर कुछ नहीं है आप खुद देखो अगर आप गल्ट ना होते आप सच होते तो आप बताओ जितने भी आपने कल इंट्रिव्य दिया हुआ वालों को उसके नीचे क्या एक भी कमेंट आपके सपोर्ट में आ रहा है क्यों नहीं आ रहा है आप अगर यह सब कुछ छोड़ के आप अपना जो भी कुछ है जो भी कुछ इलेटिट है इस केस से वह आप सबको सबसे सबसे प्रदादो अगर आप सच लगेंगे तो लोग तो आपके सपोर्ट में जाएंगे, अगर लोगों को लगता है कि किरनी सही है, तो लोग उसके सपोर्ट में रहेंगे, तो आपको जनता ही है जिसने आपको वहां से यहां कुछ आया है, और वो जनता है कि आपको यहां से यहां भी ला सकती है, ठीक है? अगर जनता कुछ तो आपको सवालों का जुआब जनुन देनं चीए क्या है कि आप ज давно का पश्चल रहे है नहीं जानता की जोती है न आवाज अब जीन रख भास उतीजाएंग सब्सक्रा और नहीं ऑफ मैंने अटाहएं को जादा कुछ होग सकता है तो आप तो यह सब कुछ नहीं चाहत aan हुए हम चाहते हैं कि आपका पयाया चैनल में बंद हो यह बेकार हो न ने तो हमें आपसे कोई दृस्मन नहीं हमें किर से कोई मॉपत है ठीक है हमारे लिए ऐसी किरन है ऐसी आप है लेकिन हम चाहते हैं कि जो भी कुछ Misunderstanding चली है जो भी कुछ सच है जूंट है वो सब के सामने आ जाए जो कि अब हर कोई बंदा ना आपको गल्द बता रहा है तो हम आपके as a followers होते होगे पूछना चाहते हैं कि क्या सही है क्या गल्द है वो सिफ आप बता सकते हो और अपटे लेकिन इस चीज़ के लिए उपर नहीं बोलूनोंगे आप सेर्णेम नहीं चेंज कर सकते हैं आपने सर्नेम क्यों चेंज किया कैसे चैंज हो सकता है सर्नेम आप मुझे बताये अगर आसे इस चेंज्ज नहीं चेंज हो लोग짜 तो हरकों सर्मइम चेंजिक यहले को हुआ और आप मोलतो कि मैं नहीं किया हैं इक विडियों देखें रहे हैं मैं अपनी बिल्ग्णार्ण हरा है यह फ्रीन हरूं। तो आप ने अपना धर्म चैन्ज नहीं किया है, तो आप मलिक जाठ हो, लेकिन आपकी भेहन में खुद बताया कि आप जाठ मलिक नहीं है, आप जांग रहा हैं, तो आप ऐसे अपना नाम कैसे चैन्ज कर सकते हैं, तो इस वीडियो करती है ही पर हैं, और मिलते हैं फिर आपक किसे नहीं वीडियो को साथ तब तक के लिए, बाई बाई टेक केर,